जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं कुछ ऐसी ही दस चीज़ों के बारे में। अगर उनमें से कोई भी एक चीज़ आपके पूजा घर में रखी हुई है तो आपको उसको तुरंत ही हटा देना चाहिए, क्योंकि ये आपके घर, स्वास्थ्य, परिवार के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं है। घर का पूजा घर या फिर मंदिर बहुत ही पवित्र और महत्वपूर्ण स्थान होता है। इसी से संपूर्ण घर जो है वो संचालित होता है। पूजा घर का वास्तु के अनुसार होना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें नियम अनुसार ही मूर्तियाँ, पूजा सामग्री या फिर अन्य चीज़ें आपको रखनी चाहिए। घर के मंदिर या फिर पूजा घर में से आज मेरी बताई गई दस वस्तुएँ अगर आपने रखी हैं तो उनको आपको तुरंत हटा देना चाहिए, वरना आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज जानते हैं वही चीज़ों के बारे में जिसमें सबसे पहला नंबर आता है खंडित मूर्ति का। यदि पूजा घर में खंडित मूर्ति या फिर तस्वीर रखी है तो उसे आपको तुरंत ही हटा देना चाहिए। ये शुभ नहीं मानी जाती, इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। दूसरा है विषम संख्या में मूर्तियां अगर आपने रखी हैं, यानी कि यदि पूजा घर में गणेश जी का विषम संख्या में आपने मूर्तियां रखी हुई हैं तो उनको आपको तुरंत से हटा देना चाहिए। विषम संख्या में और ज़्यादा मूर्तियां रखने से बनते हुए काम भी बिगड़ने लग जाते हैं। तीसरा है रौद्र रूप की तस्वीर। जी हाँ, किसी भी देवी या देवता की रौद्र रूप की तस्वीर आपको घर में नहीं लगानी चाहिए या फिर आपको पूजा घर में नहीं रखनी चाहिए। इसे अनिष्टकारी माना जाता है। तो अपने मंदिर में भी आप एक बार ज़रूर से ध्यान से देख लीजिए कि आपने किसी भगवान के किसी अवतार की रौद्र रूप वाली तस्वीर तो नहीं रख रखी है। चौथा है एक से ज़्यादा शंख का होना। कहते हैं कि एक से अधिक शंख भी घर में नहीं रखने चाहिए। ज़्यादा शंख रखना अशुभ माना जाता है। खंडित शंख भी घर में नहीं होना चाहिए। एक को हटा करके किसी पवित्र नदी में आपको प्रवाहित कर देना चाहिए और कोशिश करें बस एक ही शंख आप अपने मंदिर में रखें। पांचवा है कटी फटी धार्मिक पुस्तकें। इसके अलावा आपको अपने घर के मंदिर या फिर मंदिर के आसपास, इनफैक्ट अपने घर में कटी फटी धार्मिक पुस्तकों को नहीं रखना चाहिए। पुस्तकें हमेशा साफ सुथरी और सम्मान के साथ आपको उनको रखना चाहिए। छः है निर्माल्य। देखिए, निर्माल्य बासी फूलों को कहा जाता है। आपको अपने घर के मंदिर में बासी फूल, हार या फिर कुछ ऐसी सामग्री जिसका कि इस्तेमाल नहीं होना है उसे आपको तुरंत से हटा देना चाहिए, क्योंकि इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। सातवें नंबर पर आता है टूटे हुए चावल। जी हाँ, घर के पूजा घर में आपको कभी भी खंडित या फिर टूटे हुए चावल नहीं रखने चाहिए। इसके साथ ही पुराने चावल भी आपको नहीं रखने चाहिए। चावल को हल्दी में भिगो कर ही आप रखें, वो बहुत शुभ माना जाता है और इसी के साथ ही पूजा संपन्न होती है।
आठवें नंबर पर है पूर्वजों की तस्वीर। देखिए, यदि आपने पूजा घर में अपने पूर्वजों या फिर पितरों की तस्वीर रखी है तो उसको आपको तुरंत से हटा देना चाहिए। वास्तुशास्त्र और ज्योतिष में मृत परिजनों की तस्वीर लगाना अशुभ माना जाता है। इसके बुरे परिणाम आपको प्राप्त हो सकते हैं। अगर आप उनकी तस्वीर लगाना ही चाहते हैं तो मंदिर के अलावा आप कहीं और किसी भी दीवार पर उन्हें लगा सकते हैं। नौवें नंबर पर है साधु संतों के चित्र या फिर मूर्तियाँ। देखिए, हिंदू धर्म में सिर्फ देवताओं की पूजा का विधान है। पूजा घर में किसी साधु या फिर संत की मूर्ति या फिर चित्र आपको नहीं रखना चाहिए। अगर आप चाहें तो किसी दीवार पर आप इनके चित्र अवश्य ही लगा सकते हैं। दसवें नंबर है मूर्ति रखने का विधान क्या है, ये जान लेते हैं। देखिए, घर में दो शिवलिंग, तीन गणेश, दो शंख, दो सूर्य, तीन दुर्गा जी की मूर्तियां, दो गोमती चक्र और दो शालिग्राम की पूजा करने से गृहस्थ मनुष्य को अशांति होती है। इसी के साथ ही माता काली, शनिदेव और भैरव जी की मूर्ति भी आपको मंदिर में नहीं रखनी चाहिए। माता लक्ष्मी या फिर दुर्गा माता की अगर आपके मंदिर में खंडित मूर्ति रखी है तो उसको भी आपको तुरंत से हटा देना चाहिए। एक बात का और आप अवश्य ध्यान रखें, अगर माता लक्ष्मी की आपके मंदिर में खड़ी हुई मूर्ति है तो उसको भी आपको नहीं रखना चाहिए। हमेशा ही आप माता लक्ष्मी की बैठी हुई और धन बरसाती हुई मूर्ति अपने घर के मंदिर में रखनी चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। और अगर आपको इन दस आज बताई गई चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ अपने मंदिर में दिखती है तो आपको उसको आज ही तुरंत से ससम्मान हटा देना है। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।